Hello friends, welcome to EduTap. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाई। तो आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्वांट में एक स्पेशल कंसेप्ट। ये वो कंसेप्ट होते हैं बच्चे, इसमें हम ऐसा एक ऐसा क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो आपके आरबीआई और सेबी 2020 और NABARD 2020 एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। तो चलिए फिर देखते हैं आज का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन पर जाने से पहले बच्चे मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप EduTap को सब्सक्राइब कर लें और फ्री कंटेंट और नोटिफिकेशन के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो do subscribe our Telegram channel as well as our YouTube channel. चलिए बच्चे, तो अब आज का क्वेश्चन देखते हैं कि किस टाइप का क्वेश्चन हमसे पूछा गया है और इसको किस तरीके से हम बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, a train approaches a tunnel XY. Inside the tunnel, a cat located at a point that is 5 by 18 of the distance XY measured from the entrance X. वो कह रहा है कि सिंपली एक हमारे पास टनल है XY और एक train approaches a tunnel XY और inside the tunnel a cat located at a point that is 5 by 18 of the distance. ठीक है, तो when the train whistles the cat runs. If the cat moves to the entrance of the tunnel X, the train catches the cat exactly at the entrance. If the cat moves to the exit Y, the train catches the cat at exactly that exit. So find the ratio of speed of train and cat. देखो सिंपली सबसे पहले क्वेश्चन को समझो कि बेसिकली उसने बोला क्या है। उसने कहा है कि एक हमारे पास टनल है एक्स वाई और इसका जो एंट्रेंस है वो एक्स पे है और एग्जिट जो है वो वाई पे है। ठीक है, और कोई ट्रेन है कहीं भी, सपोज यहाँ पे कोई ट्रेन है, ठीक है, और इस टनल के अंदर एक कैट को लोकेट किया गया है जो कि कितने डिस्टेंस पे है, five by eighteen of the distance X Y measured from the entrance. तो एक्स से फाइव बाई एटीन, सपोज अगर यहाँ पे कैट है, ठीक है, सपोज यहाँ पे कैट है और ये जो डिस्टेंस है ये फाइव बाई एटीन है, that means अगर कंप्लीट एटीन है तो ये एक्स से यहाँ पे जहां पे कैट है ये कितना है, फाइव है। क्लियर है। अब वो क्वेश्चन में बोल क्या रहा है, हमें सिर्फ क्वेश्चन को समझना है और इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। अगर आपने सिर्फ इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकली समझ लिया तो आप इजीली इसका आंसर कर सकते हैं। देखो उसने कहा कि when the train whistles the cat, हमें नहीं पता कि ट्रेन कहां पे है, लेकिन अगर ट्रेन सपोज इस प्लेस पे है और यहां से ट्रेन विसल करती है, जैसे ही ट्रेन विसल करती है the cat moves to the entrance of the tunnel X, और जो कैट है यहां से दौड़ना शुरू करती है और जैसे ही वो यहां पे आती है, इसके एंट्रेंस पे आती है, the train catches the cat exactly at the entrance. तो अगर वो एंट्रेंस की तरफ दौड़ती है तो ट्रेन इसको बिल्कुल एंट्रेंस पे पकड़ लेती है। क्लियर है। अगर if the cat moves to the exit Y, the train catches the cat exactly at the exit. और अगर यही ट्रेन यहीं से विसल करती है और उस टाइम पे अगर कैट दौड़ना शुरू करे किसकी तरफ, एग्जिट की तरफ यानी वाई की तरफ, तो ट्रेन इसको इस प्लेस पे पकड़ लेती है, बिल्कुल एग्जिट पे, वाई पे। तो देखो अब यहाँ से एक सिंपल सी चीज जो सोचने की है बच्चे वो ये है कि अगर ट्रेन यहाँ से विसल करती है और कैट यहाँ से चलना शुरू करती है और अगर कैट एंट्रेंस की तरफ दौड़ती है तो ट्रेन ने जितनी देर में ये डिस्टेंस कवर किया उतनी ही देर में कैट ने ये डिस्टेंस कवर किया होगा। क्लियर है? क्योंकि ट्रेन यहाँ से यहाँ तक आई होगी, यहाँ से एक्स तक आई होगी और उतनी देर में कैट कहाँ तक पहुँच गई, एक्स तक पहुँच गई। तो that means हमें पता है कि जब भी आपका टाइम कांस्टेंट होता है ना, क्या होता है, टाइम कांस्टेंट होता है, तो स्पीड और डिस्टेंस एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, समझ रहे हैं? तो यानी कि यहाँ से यहाँ तक जितनी देर में कैट आई है उतनी देर में ट्रेन यहाँ से यहाँ तक आई है, क्लियर, एंट्रेंस तक आई है। अब देखो सिंपली एक चीज और सोचने की हमारे यहाँ, अब जितना ट्रेन, जितना कैट फाइव को कवर करने में टाइम ले रही है उतना ही ट्रेन एक्स तक पहुँचने में, एंट्रेंस तक पहुँचने में टाइम ले रही है। अब अगर यही कैट सपोज एग्जिट की तरफ जाती है तो एग्जिट की तरफ भी जितने टाइम में ट्रेन फाइव को क्रॉस करेगी उतने टाइम में ट्रेन एक्स तक आ जाएगी भाई। जितने टाइम में ट्रेन सॉरी कैट एग्जिट की तरफ फाइव यूनिट कवर करेगी उतने ही टाइम में ट्रेन कहां पहुँच जाएगी, एंट्रेंस पे पहुँच जाएगी, एक्स पे। क्लियर है? और अगर जितने टाइम में अब आगे जो डिस्टेंस बचता है हमारे पास, देखो अब ट्रेन जैसे ही एंट्रेंस पे पहुँची, ठीक है, तो कैट कहां पे था, यानी कैट यहाँ पे थी, five plus five ten cover कर चुकी है। अब यहाँ से ट्रेन को कवर करना है पूरा एटीन, ठीक है, एंट्रेंस से लेकर के और एग्जिट तक ट्रेन को तो कवर करना है कितना, ट्रेन को तो पूरा कवर करना है कितना, एटीन, और कैट को कितना कवर करना है, क्योंकि फाइव और फाइव टेन तो कवर कर चुकी है, तो कैट को कितना कवर करना है, सिर्फ एट, ठीक है। तो यानी कि जितने टाइम में ट्रेन ने एटीन यूनिट कवर किया उतने ही टाइम में कैट ने कितना कवर किया, सिर्फ एट। तो अगर दोनों की स्पीड का रेशियो देखूँ तो एटीन रेशियो कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो अगर इसको टू से काट दोगे तो ये नाइन और ये कितना, सॉरी फोर, ठीक है। तो जो इनकी स्पीड में जो यहाँ पे रेशियो आ जाएगा बच्चे वो कितना आ जाएगा, नाइन रेशियो फोर आ जाएगा। क्लियर है? तो यानी कि ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। तो उम्मीद है कि आप सबको समझ में आ गया होगा। बहुत इजी क्वेश्चन है, बड़े आराम से आप इसको बना सकते थे। क्लियर है जी? चलिए, तो EduTap आपको RBI grade B, NABARD grade A और NABARD grade B, SEBI grade A और ईपीएफओ के सारे Courses अवेलेबल करवाता है। तो आप किसी भी कोर्स की क्वेरी को लेकर के अगर आप कॉल करना चाहे तो आप दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं eight one four six two zero seven two four one, या आप हमें hello at the rate EduTap dot co dot in पे मेल भी कर सकते हैं। इसके अलावा बच्चे हमारा सेबी ग्रेड ए 2020 के Courses पे फ्लैट 50% का ऑफ जो है वो EduTap की तरफ से दिया जा रहा है, जिसका आपको कोड यूज करना है सेबी 50। तो आप सेबी 50 का यूज करके आप अपने सेबी ग्रेड ए 2020 के Courses पे 50% का जो ऑफ है उसका फायदा उठा सकते हैं।
इसके अलावा अगर मैं बात करूं RBI Gr B 2020 के Courses की, तो यहाँ पे भी EduTap की तरफ से 30% का ऑफ अवेलेबल करवाया जा रहा है, जिसकी जो कोर्स की वैलिडिटी होगी वह 30 अप्रैल 2021 तक होगी। और इसके लिए, इस ऑफर के लिए आपको जो कोड यूज करना होगा that is वाव फिफ्टी, जिससे आप लोग 30% का लाभ उठा सकते हैं। तो वाव थर्टी का यूज करके आप 30% का जो ऑफ है वो RBI Gr B 2020 Courses पर ले सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको ये पसंद आया और अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप EduTap को सब्सक्राइब कर लें। और किसी भी कोर्स के अधिक जानकारी के लिए eight one four six two zero seven two four one या hello at the rate EduTap dot co dot in पे हमें मेल कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए कंसेप्ट के साथ। तब तक आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।